हेलो दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हो ये अंडे से बनने वाली बिल्कुल अलग सी रेसिपी है दोस्तों। चलिए इसकी मेकिंग देखते हैं। सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में मैंने तेल डाल करके उसमें एक तेज़पत्ता और कुछ जीरा डाल करके उसे सुनहरा होने तक छोड़ दिया दोस्तों। जब ये सुनहरे हो जाएँगे तब हम उसमें प्याज डालेंगे और एक हरी मिर्च।
स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे।
मैं इसमें दो प्याज का प्रयोग कर रहा हूँ, आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उसको जब तक ये सुनहरे हो रहे हैं तब तक हम इसके लिए जो मैंने अंडे से omelette बना करके रोल उसका तैयार किया हुआ था उसे हम छोटे छोटे पीसेस कर लेंगे, जिसे हम बाद में ग्रेवी तैयार होने के बाद उसे उसमें डुबाएँगे दोस्तों। तो चलिए आगे की प्रोसेस देखते हैं। ये जो प्याज है वो सुनहरे हो चुके हैं। अब हम उसमें हरा मटर का प्रयोग कर रहे हैं। हरा मटर डालने के बाद हम उसमें एक चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट भी डाल करके ऐड करेंगे और उसे थोड़ी देर तक सुनहरा होने तक उसे भुनेंगे। उसके बाद हम उसमें करेंगे।
टमाटर ऐड एक।
टमाटर ऐड करने के बाद हम उसमें एक चम्मच Haldi powder ऐड करेंगे। Haldi powder ऐड करने के बाद हम उसमें ऐड करेंगे एक चम्मच Jeera powder, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच Dhaniya powder ऐड करेंगे। और उसके बाद सबसे लास्ट में हम एक चम्मच Kashmiri Lal mirch का प्रयोग करेंगे, जिससे अच्छा सा कलर और तीखापन भी आ सके। उसके बाद हम इसे थोड़ी देर तक अच्छी तरह से पकाएँगे। पकाने के बाद हम इसमें एक कप पानी ऐड करेंगे दोस्तों। पानी ऐड करने के बाद हम इसे अच्छी तरह से सुनहरा होने तक भूनेंगे। जब ये मसाले तेल छोड़ने लगेंगे दोस्तों, उसके बाद हम इसमें एक चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल करके, एक गिलास पानी डाल करके हम उसे मिलाएँगे दोस्तों। फिर से अच्छी तरह से भूनेंगे दोस्तों। जब ये भुन जाएँगे तो हम इसमें पानी ऐड करेंगे। पानी की क्वांटिटी हमें ज़्यादा रखनी है दोस्तों, क्योंकि जब हम इसमें omelette के जो पीसेस मैंने काट के रखे थे वो हम डुबाएँगे तो वो जो पीसेस है वो पानी एब्जॉर्ब करती है दोस्तों, वो पानी सोखती है। अगर हम कम पानी डालेंगे तो ये जो हमारी ग्रेवी वो पूरी सूख जाएगी दोस्तों। इसलिए हम थोड़ा पानी ज़्यादा ऐड करेंगे दोस्तों, क्योंकि जब ये पकने के बाद ये जो है बहुत खूबसूरत लगेगी दोस्तों। जितनी भी एक्स्ट्रा पानी होगी वो omelette जो है वो इसे पानी को सोख लेगी। ये रेसिपी अब बिल्कुल तैयार है दोस्तों। देखिए ये कितनी खूबसूरत लग रही है और जितने भी पानी थी वो है इसने एब्जॉर्ब कर लिया और देखिए ये कितने मोटे मोटे और खूबसूरत लग रहे हैं, फूल करके तैयार हो गए दोस्तों। चलिए अब हम इसे सर्व करेंगे और टेस्ट करके देखेंगे कि ये कैसे बने हैं। जब भी आपको दोस्त तो खाने का मन करे आप आराम से इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं दोस्तों। ये सभी को बहुत ही बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा दोस्तों। चलिए मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में।